अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन लबाना मत भूला लॉंड्री का काम किया करती थी जहाँ डीना भी उनके साथ जाया करती थी एक दिन काम करते वक्त डीना वहां मौझूद मशीन्स के बीच में फस गई और उसे बचाने की कोशिश में जब उसकी माँ उसके पास दोड़ी तो डीना की वजए से उनके उपर उबलता हुआ पानी गिर गया और डीना अपनी आखों से अपनी मा को तड़पते हुए देखती रही दूसरी औरतों ने उसे बचाने की कोशिश की पर वो कुछ नहीं कर पाई और जिस पल डीना के पिता ने अपनी पतनी को देखा उसी पल से वो अपनी बेटी से नफरत करने लगे दीना को एक कमरे में बंद कर दिया गया जहां वो घंटों तक अपनी मा की चीखे सुनती रही और उन चीखों ने डीना को सदमा पहुचा दिया दीना की हालत देखकर, उसका एकलाता दोस थौमस पीटर गया और घंटों तक तडपने के बाद दीना की मां की मौत हुई. डीना का पिता एडवर्ड हमेशा के लिए बदल गया और लॉंड्री को हमेशा के लिए तबाह करके उसने डीना को पालने से इंकार कर दिया और डीना को अपने नौकरों के हवाले कर दिया डीना अपने ही घर में अकेली हो चुकी थी और इसी अकेले पन में उसने अपनी मा की आत्मा को अपने पास बुलाया वो उनकी आत्मा के साथ खेलने कूदने लगी और इस बीच एडवर्ड के नौकर डीना को पालने की कोशिश करते रहे अपनी बेटी को समझने के बजाए, एडवर्ड दीना से बुरा बरताव करता रहा और इसलिए एडवर्ड के दोस्ट जेकब ने उसे समझाया कि दीना एक जंगली जानवर बनती जा रही है। उसने कहा कि डीना को मदद के जरूरत है और जेकब के कहने पर डीना के लिए लॉर्क नाम के एक आदमी को बुलवाया गया। लॉर्क डीना को चेलो सिखाने वाला था और अपने अंदाज में लॉर्क ने डीना को चेलो का जादू दिखाया। पहली बार मौत के अलावा दीना किसी चीज से मोहित हुई और किसी चमतकार की तरह दीना के बरताव में बदलाव आने लगा दीना सोचने लगी कि लॉर्क को उसकी माने उसके पास भीजा है और इसलिए वो लड़की जो एक जानवर बन चुकी थी अब चैलो भी बजाने लगी और पढ़ने लिखने भी लगी लॉर्क जानता था कि एड़वर्ट दीना के साथ बुरा बरताव करता है पर जब इसी बारे में उसने एड़वर्ट से बात की तो एड़वर्ट कहने लगा कि दीना ने अपनी मा का खून किया है लॉर्क ने दीना को एक पिता का प्यार देना शुरू किया और उसे समझाया कि उसकी मा की मौद का कारण दीना नहीं है और इसलिए दीना की मा उससे नफरत नहीं करती उस वक्त लॉर्क को समझ आया कि दीना मौत के कॉंसेप्ट से बहुत ज्यादा प्रभावित है उस दिन दीना को अपनी मा के कपड़ों का तूटा हुआ बटन मिला और तब उसने अपनी मा को देखा जिनकी आत्मा अब भी दीना के आज पास है चैलो अब दीना की जिन्दगी का हिस्सा बन गया था और साथ ही थॉमस भी उसकी जिन्दगी का एहम हिस्सा बन गया था पर एक दिन जेकब ने एड़वर्ड से कह दिया कि वो दीना से शादी करना चाहता है जेकब उम्र में डीना से बहुत बड़ा था फिर भी वो उसे पाना चाहता था और एडवर्ड ये सुनकर खुश हो गया जब यही बात एडवर्ड ने डीना को बताई तो उसने शादी से साफ इंकार कर दिया और जब गुसे में एडवर्ड ने डीना को थपड मारा तो डीना अपना आपा खो बैठी और वो एडवर्ड को ही पीटने लगी बुरी तरह पिट कर एडवर्ड लॉर्ड के पास गया और उसने उसे नौकरी से निकाल कर वहा से जाने के लिए कह दिया वो समझ गया था कि लॉर्ड और दीना एक दूसरे के करीब आ गये है और इसलिए वो उन्हें अलग करना चाहता था जब दीना को पता चला कि लॉर्ड हमेशा के लिए उससे दूर जा रहा है तो पागलपन और गुसे में वो लॉर्ड को मारने की कोशिश करने लगी किसी तरह वो होश में आने में काम्याब हुई पर लॉर्ड हमेशा के लिए उसकी जिंदगी से चला गया और कुछ सालों बाद ना चाहते हुए भी दीना को जेकब से शादी करनी पड़ी दीना इस नई जिंदगी से डरी हुई थी क्योंकि वो हमेशा से सोचती आई है कि वो उन्हें मार देती है जिनसे वो प्यार करती है दीना को उस घर में ले जाया गया जहां जेकब अपनी मा क्यारन और अपने सौतेले बेटों के साथ रहता है जेकब का बेटा नील्स दीना के तौर तरीकों से खुश नहीं था पर जेकब सिर्फ और सिर्फ दीना के खयालों में खोया रहता था दीना थॉमस को अपने पास रखना चाहती थी इसलिए उसने नील्स से कहकर थॉमस को उसी आईलंड पर रहने की जगे दे दी जहां दीना का घर है पर जेकब इस बात से खुश नहीं था इसके अलावा दीना जेकब के काम में उसकी मदद करती रही और पहली बार कोई औरत किसी बिजनस का हिस्सा बनी उस दिन घर लोटते हुए जेकब ने भी दीना और मौत का रिष्टा देख लिया दीना जिद करके उसे एक ऐसी जगे ले गई जहां एक आदमी को फासी दी जा रही थी दीना लोगों को मरते हुए देखना पसंद करती थी और उनकी आत्माओं को आजाद होते देखना चाहती थी ये बात जेकब के अलावा भीड में मौजूद एक आदमी को भी समझ आ गई जेकब इस बात से भी परिशान था कि लोग उसे दीना का पिता समझते हैं और दीना दिन रात चेलो बजाती रहती है जिसकी वजह से जेकब को एक पल का भी सुकून नहीं मिलता दीना का असली रूप देखकर जेकब उससे डरने लगा था और ये बात दीना भी जानती थी कुछ दिनों बाद जेकब दीना से चिपने की कोशश करने लगा और बिना बताय वो कुछ दिनों के लिए दीना से दूर चला गया इस बात ने डीना को परिशान कर दिया और वो अपनी मा से जेकब का पता पूछने लगी जेकब असल में किसी दूसरी औरत के पास था जहां उसे शांती मिल रही थी पर डीना के दुख में इतनी ताकत थी कि अचानत जेकब को गहरी चोट लग गई और उसे डीना को अपने पास बुलाना पड़ा वो घर लोट कर तो आया पर उसका पैर सडने लगा था वो दिन रात दर्द में जी रहा था और डीना से माफी मांग रहा था पर उसकी हालत दिन पे दिन बत्तर होती जा रही थी उसकी हालत ना तो उसके परिवार से देखी जा रही थी और ना ही डीना से और इसलिए डीना ने उसे इस दर्द से आजाद करने का फैसला किया जेकब को अलविदा कहकर डीना ने उसे पहाड की चोटी से नीचे फैक दिया और इसी के साथ मौत के साथ उसने अपना रिष्टा और गहरा कर लिया। वो फिर से अपने पागलपन की ओर जाने लगी और उसे संभालना हर किसी के लिए मुश्किल साबित हो गया। इस बीच थॉमस उसे संभालता रहा और तब दीना थॉमस के करीब आ गई। थॉमस और डीना के इस रिष्टे के बारे में नील्स जान गया। नील्स ये भी जान गया था कि जेकब की लिखी विल अगर उन्हें ना मिली तो सारी जायदार डीना के नाम हो जाएगी। पर डीना ने वही विल उसी के सामने जला दी और उस घर की मालकिन बन गई। कुछ वक्त बाद सब को पता चला कि डीना प्रेगनेंट है और नील्स जानता था कि ये बच्चा थॉमस का है। नौ महीनों बाद जंगल के बीचों बीच दीना ने अपने और थॉमस के बेटे को जन दिया। थॉमस जानना चाहता था कि वो बच्चा उसका है या नहीं पर दीना ने उसे कोई जवाब नहीं दिया। दीना ने अपने बेटे बेंजमिन को थॉमस और स्तीना नाम की एक नौकरानी के हाथों सौब दिया। और उन्होंने ही बेंजमिन को पालना शुरू किया। दीना खुद कभी अपने बेटे के करीब नहीं गई, एक दिन दीना को लॉर्क की चिठी मिली, जिसमें उसने लिखा था कि चिठी मिलने का मतलब है कि लॉर्क की मौत हो चुकी है, लॉर्क के चेलो के साथ आई उस चिठी के जरीय, लॉर्क ने उसे एक सला दी और कहा कि उसे मौत से नहीं, जिन्दगी से प्यार करना चाहिए। कुछ दिनों बाद, बेंजिमिन की वजए से उस जगे आग लग गई, जहाँ जानवरों को रखा गया था, और उस आग को देखकर दीना को अपना बच्पन याद आने लगा। उस वक्त एक अंजान आदमी वहाँ आया और उसने सारे जानवरों को आग से बचा लिया। दीना लियो नाम के उस आदमी की और खिची जा रही थी, पर उसके और लियो के बीच अब भी जेकब मौजूद था। दीना उस दौर में जी रही थी, जहां औरतों को लियो को पता चल गया, पर उसने नील से कुछ नहीं कहा। उस राट दीना और लियो ने एक दूसरे से बाते की और तब लियो ने बताया कि उसने सालों पहले दीना को देखा था। उसने ये भी कहा कि यहां आने का उसका मकसद दीना को पाना है। डीना को भी लियो पसंद था पर अगले ही दिन लियो को रशिया वापस लोटना पड़ रहा था। एक और बार डीना ने किसी को खो दिया और लियो के दूर जाने के गम में वो थौमस के पास चली गई। कुछ दिनों बाद उसे पता चला कि स्टीना के साथ जबरदस्ती हुई है और वो अब प्रेगनेंट है। सच जानते ही उसने नील्स से कह दिया कि उसे या तो स्टीना से शादी करनी होगी या उसे आइलन्ट छोड़ कर हमेशा के लिए अमेरिका जाना होगा। नील्स एक नौकरानी से शादी नहीं करना चाता था पर क्योंकि सारी जायदार डीना के कबजे में थी उसके पास अमेरिका जाने के लिए पैसे भी नहीं थे। इसलिए सजा के तौर पर नील्स के हिस्से के सारे पैसे चीन कर डीना ने वो पैसे स्टीना को दे दिये। को लेने वहाँ आया है और अगले ही दिन उसे रशिया लोटना होगा दीना फिर से परिशान हो गई और उसके जाने की बात सुनकर उसे अपनी मा नजर आने लगी ठीक उस वक्त नील्स शराब के नशे में वहाँ पहुचा और उसके आते ही दीना ने उससे कहा कि वो भी अग दीना के बीच बात चीत हुई जहां लियो ने कहा कि वो जानता है दीना को उसकी मरी हुई मा नजर आती है और वो जब भी दीना के पास आता है उसे मौत का एहसास होता है वो दोनों ये सोचने लगे कि उनके पास दीना की मा चल कर आ रही है पर उनके पास आने वाली औरत एक नौकरानी थी जिसने बताया कि नील्स ने फासी लगा कर अपनी जान दे दी है. दीना के पेट में लियो का बच्चा बल रहा था और यही बात उसने लियो को बतानी चाही पर वो यह नहीं जानती थी कि लियो इस वक्त कहा है. उसने एक चिठ्थी लिखी जिसमें उसने कोड लाइंग्विज में सारी बाते लियो को बताई. कुछ दिनों बाद दीना को एडवर्ड ने बताया कि लियो असल में एक जासूस था जो नौर्वे के राजा को मारना चाहता था पर अब वो पकड़ा गया है और जल्द ही उसे फासी दी जाएगी. सच ये था कि दीना की लिखी कोड लाइंग्विज वाली चिट्थी पढ़कर लियो को एक जासूस समझा जा रहा था. ये जानकर दीना जल्द से जल्द लियो को बचाने गई और उसने हर किसी को ये समझाने की कोशिश की कि जो मैसेजिस उन्हें मिले हैं वो लियो और दीना के बीच की भाषा है. पर दीना की बाते सुनकर वो सारे लोग उस पर हसने लगे. दीना लियो से मिलने गई और तब लियो ने बताया कि वो कभी आजाद नहीं हो पाएगा क्योंकि कोई भी उनकी बात नहीं सुनेगा दीना ने कह दिया कि वो लियो से शादी करना चाहती है और अपनी जिन्दगी उसके साथ बिताना चाहती है उनकी बातों के बीच जब एक गार्ड वहाँ आया, तो डीना और उसके बीच हातापाई शुरू हुई, जिसकी वज़े से डीना ने अपने और लियो के बच्चे को खो दिया, घर लोटते हुए डीना भी अपनी जान खोने वाली थी, पर उसे सही वक्त पर जेकब के दूसर में काम्याब हुई, एंडर्ज ने बताया कि लियो डीना की गवाही की वज़े से आजाद तो हुआ, पर कोई नहीं जानता कि अब वो कहा है, थॉमस और स्टीना ने एक दूसरे से शादी कर ली, और अब बेंजमिन और डीना साथ रहने लगे, पर एक दिन जब वो बेंज चलाना सिखा रही थी, तब बेंजमिन पानी में गिर गया, किसी तरह डीना ने डूपते हुए बेंजमिन को बचा तो लिया, पर वो खुद मौत के मूँ में कूद पड़ी, वो अपनी मौत के लिए तयार थी, और अपनी मा के पास जा रही थी, पर उसे एक अंजान आदम तो पैसे लेकर फिर से दीना को छोड़ कर जा रहा है, गुसे में डीना ने कहा कि अब कोई उसे छोड़ कर जा नहीं सकता, और उसने गुसे में लियो को गोली मार दी, उसने लियो की जान ले ली, पर फिर उसे एहसास हुआ कि वो बेंजमिन के साथ वही कर रही है जो बच नहीं कर पाई जिनसे वो प्यार करती है थांक यू फर वाचिंग दिस वीडियो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक शेर और इस वीडियो पर कॉमेंट जरूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना